So hi everyone, welcome back. तो ये वाली वीडियो में हम बात करेंगे class 11th and 12th final strategy. देखिए, अगर मैं क्लास ट्वेल्थ की बात करूं, पहला ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अब आपको नया कुछ भी नहीं पढ़ना है, जितना भी आपका अभी तक हुआ है वही आप पढ़िए। अगर कोई चैप्टर भी आपसे छूट गया है, आप पूरे कंप्लीट चैप्टर को नहीं पढ़ेंगे, बल्कि आप क्या करेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस चैप्टर के वही आप लगाएंगे according to PYQ। And मैंने आ, एक वीडियो अपलोड की है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे मैंने आ, जो लास्ट टेन टू ट्वेल्व ईयर्स में टोटल क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको सम अप किया है, वहाँ पे आप देख सकते हो। सो नया आप कुछ नहीं पढ़ेंगे। Then रिवीजन पे फोकस करिए, देन जो आपसे छूट गया है उसको जाने दीजिए। एंड अभी के टाइम डिरिवेशन वाले पार्ट को अच्छे से करिए, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतने आपके मार्क्स अच्छे आएंगे। क्लियर? देन जितने भी न्यूमेरिकल्स मैंने दिखाए हैं लास्ट टेन टू ट्वेल्व ईयर्स के, वो लगाइए एंड उन्हीं टॉपिक्स पे फर्दर न्यूमेरिकल्स करिए, क्योंकि उन्हीं टॉपिक्स से आपके न्यूमेरिकल्स आने वाले हैं। नाउ अगर मैं क्लास इलेवंथ की बात करूँ, आपके पास इनफ टाइम है, twenty twenty to twenty five days हैं आपके पास। सो ये इनफ टाइम है। आ, अगर किसी बच्चे ने अभी स्टार्ट किया है, क्योंकि ये कॉमन क्वेश्चन रहता है बच्चों का, अभी आपने अगर स्टार्ट किया है इलेवंथ में आप नाइन्टी परसेंट ला सकते हो इन थर्टी डेज में, बट ट्वेल्थ में ऐसा नहीं होता। ट्वेल्थ में आपको थ्रू आउट ईयर अच्छे से पढ़ाई करनी होती है। इलेवंथ में हमेशा मैं बच्चों को बोलता हूँ कि जो लास्ट मंथ है बोर्ड के लिए, that is more than enough, that is more than sufficient to get good marks. Clear? So best of luck everyone. बस पढ़ते जाइए, स्पेशली जो ट्वेल्थ वाले हैं, क्योंकि उनका एग्जाम बिल्कुल अब नेक्स्ट वीक से स्टार्ट है। इलेवंथ वालों का अभी टाइम है ऑलमोस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज हैं, तब तक आप पढ़ते जाइए। एंड हमारे रिमेनिंग थ्री चैप्टर्स जो हैं उनको भी मैं जल्द ही कवर करूंगा। एंड जो फॉरेस्टर के लिए मैंने एमसीक्यू की एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की है, इलेवंथ वाले बच्चे वो अटेंड करें, वहाँ से आपका काफ़ी बेनिफिट होगा, आपके एमसीक्यूज एंड बेसिक ऑब्जेक्टिव्स आपके हो जाएंगे। So thank you all.